बेसिक चीज़ें डिस्कस की थी और पार्ट टू में जो हम लोगों ने बेसिक चीज़ें डिस्कस की थी उसमें ये डिस्कस किया था कि आईपी वर्जन सिक्स है क्या, कितने बिट का एड्रेस है, कितने ग्रुप्स यूज होते हैं और किस टाइप के एड्रेसेस होते हैं, अगर एड्रेस को सॉर्ट करना हो सॉर्ट में एड्रेसेस को किस तरीके से प्रोवाइड करते हैं, ये सारी चीज़ें हम लोगों ने पार्ट वन में डिस्कस की थी। लेकिन अब हम लोग पार्ट टू में क्या चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं वो देखते हैं। पार्ट टू में शायद पार्ट वन में हम लोगों ने एंड में जो चीज़ें डिस्कस की थी वो वहाँ पे ये चीज़ें बोला था हमने कि Network Prefix की हम लोग बात कर रहे थे कि अगर आप कैसे फाइंड आउट करोगे कि Network Portion कौन सा है एंड Host Portion कौन सा है आईपी वर्जन सिक्स के अंदर। तो हम लोग बेसिकली IPv4 का पहले से आइडिया है तो पहले IPv4 के बारे में देखते हैं कि IPv4 के अंदर Network Portion and Host Portion को डिफाइन करने के लिए क्या यूज करते थे। ठीक है, तो लेट्स कंटिन्यू। हम लोग बात कर रहे हैं Network Prefix, Network Prefix, ठीक है, Network Prefix की बात कर रहे हैं, वो भी किस केस में बात कर रहे हैं, आईपी वर्जन सिक्स में। Network Prefix की बात कर रहे हैं हम लोग IPv6 के साथ। अगर IPv4 की बात करें तो आपको आइडिया होगा IPv4 में, सपोज मैं IPv4 की बात करता हूं तो ज्यादा अच्छे से क्लियर हो जाएगा। IPv4 में one nine two one six eight ten dot one suppose एक ip address है और इसका एक सबनेट मास्क हुआ two double five dot two double five dot two double five dot zero, because ये सी क्लास का एड्रेस है। IPv4 के साथ ये चीज थी तो आपको आइडिया लग जाता था कि ये जो स्टार्टिंग के थ्री ऑक्टेट है ये Network Portion है और जो लास्ट का ऑक्टेट है इसमें हम लोग चेंजेस कर सकते हैं। ये आइडिया आपको तब लगता था जब आपको सबनेट मास्क पता होता था। इट मीन्स IPv4 के अंदर सबनेट मास्क डिफाइन कर रहा था कि आपका Network Portion कौन सा है और Host Portion कौन सा है, ये डिफाइन करने के लिए आप सबनेट मास्क यूज कर रहे थे। अदरवाइज अगर आपके पास सबनेट मास्क नहीं पता होता तो आप Network and Host Portion को डिफाइन नहीं कर सकते थे। सेम पैटर्न से अगर हम लोग बात करें IPv6 में भी Network Portion and Host Portion को डिफाइन करने के लिए क्या यूज करते हैं, ठीक है, यहाँ पे IPv4 के साथ अगर वर्जन फोर की बात करें तो यहाँ पर आप सबनेट मास्क भी यूज करते थे एंड इसके साथ साथ आप CIDR का भी ऑप्शन था। CIDR का ऑप्शन था जब हम लोग subnetting करते थे तो उसमें CIDR के थ्रू भी आप ये, क्योंकि CIDR के थ्रू भी आपका सबनेट मास्क ही निकल के आएगा, उसके अकॉर्डिंग आप ये फाइंड आउट कर लेते थे कि कौन सा Network Portion है, किसके अंदर चेंजेस करने और किस ऑक्टेट के अंदर चेंजेस नहीं करने आपको। ठीक है, अब बात करते हैं IPv6 की। इसके पैरेलल देखते हैं IPv6।
IPv6 की अगर हम लोग बात करें, ठीक है, तो IPv6 आपको पता है कि 128 बिट का एड्रेस है, ठीक है। टोटल ग्रुप्स इसके अंदर कितने हो गए, 8 ग्रुप, ठीक है, 8 ग्रुप है, 128 बिट का एड्रेस है। इसमें स्टार्टिंग के जो 64 बिट्स हैं वो Network Portion को डिफाइन करते हैं, लास्ट के 64 बिट आपके कस्टमर आईडी मींस Host ID को डिफाइन करते हैं, ठीक है। तो स्टार्टिंग के सपोज मैं एक एग्जांपल लिखता हूं कोई भी IPv6 का, ठीक है, suppose F E eight zero colon colon, sort करना तो आपको पता है, ठीक है, सॉर्ट करना अच्छे से आता है, लेकिन मैं एक पूरा कंप्लीट एड्रेस लिखता हूं जिससे आपको आइडिया हो जाए Network Portion और Host Portion किस तरीके से डिफाइन करते हैं। One one two three colon F E two one colon zero zero one colon A E F two colon two A F two one two three four five six one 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 colon two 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 two, right. Total groups हो गए 8, 1 2 3 4 5 6 7 8, टोटल 8 ग्रुप्स हो गए, 8 ग्रुप कंप्लीट हो गए। अब 8 ग्रुप्स मींस 128 बिट एड्रेस, 128 बिट एड्रेस है, तो यहाँ पे सबनेट मास्क और CIDR दोनों की हेल्प से हम लोग, अ, Network Portion और Host Portion डिफाइन करते थे। बट यहाँ पे अगर बात करें तो केवल और केवल network and host portion means Network Prefix और कस्टमर आईडी। यहाँ पे आप Host Portion को किस चीज क्या बोल सकते हो, customer ID means Host ID भी बोल सकते हो, बात एक ही है, कॉमन बात है, Host ID या कस्टमर आईडी। तो स्टार्टिंग के जो 64 बिट हैं इन केस ऑफ IPv6, स्टार्टिंग के 64 बिट, आपको भी पता है कि एक ऑक्टेट कितने बिट का हो गया, 16 का, तो टोटल 4 ऑक्टेट कितने हो गए, 64 बिट के। स्टार्टिंग के 64 बिट जो है ये रिप्रेजेंट करते हैं किस बात को, जब मैं स्टार्टिंग के 64 बिट रिप्रेजेंट कर रहे हैं Network Prefix को, एंड द लास्ट के जो 64 बिट्स हैं ये डिफाइन हो रहा है, लास्ट के जो 64 बिट हैं ये आपका Host ID, लास्ट के 64 बिट Host ID है और स्टार्टिंग के 64 बिट Network Prefix है। आप अच्छे से समझिए, बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज है IPv6। इसके आगे अगर हम लोग जाएं, मैं यहाँ पे CIDR वैल्यू लिखता हूं 64, मैंने CIDR दिया 64 बिकॉज IPv6 के साथ क्लासफुल वाला कोई रोल नहीं है। जो IPv4 के साथ आप सबनेट मास्क यूज करते थे, क्लासफुल एड्रेसेस होते थे, ए क्लास, बी क्लास और सी क्लास, ठीक है। यहाँ पर कोई भी क्लासफुल एड्रेसेस नहीं है, यहाँ पर CIDR की हेल्प से ही आप Network Prefix और Host ID पोर्शन को फाइंड आउट कर सकते हैं, ओनली एंड ओनली CIDR, ठीक है।
ओके, अब एक चीज ध्यान से देखिए, स्टार्टिंग के जो 64 बिट है वो Network Prefix है, राइट। लास्ट के जो 64 बिट है वो Host ID है। तो जो लास्ट के 64 बिट है वो Host ID है। एक चीज देखने वाली यहाँ पे ये है कि यहाँ पे जो लास्ट के 64 बिट हैं इसके अंदर इस 64 बिट में 48 बिट का जो आपका मैक एड्रेस है, means physical address of LAN card, 48 bit का मैक एड्रेस इंक्लूड है, राइट। जो 64 बिट है इस 64 बिट में 48 बिट का मैक एड्रेस इंक्लूड है और वो जो 48 बिट का मैक एड्रेस है वो उस मशीन, उस पर्टिकुलर होस्ट का एक फिजिकल एड्रेस है जो इस आईपी एड्रेस के साथ इंक्लूड है। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है क्योंकि अगर हम लोग आईपी वर्जन 4 की बात करें तो आईपी वर्जन 4 के एड्रेस के साथ कोई मैक एड्रेस की इंफॉर्मेशन ऐड नहीं होती थी। But in case of IP version 6 MAC address जो पर्टिकुलर मशीन है उस मशीन का जो Host ID पोर्शन है उस Host ID पोर्शन में उस मशीन का जो फिजिकल एड्रेस है 48 बिट का एड्रेस वो इंक्लूड होगा, ठीक है। अब इसका एडवांटेज क्या मिला कंपेयर टू आईपी वर्जन 4? ऑब्वियसली बात है आईपी वर्जन 6 के साथ बहुत सारे एडवांटेज हैं। सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो बहुत ही ज्यादा एडवांटेज है। IPv4 में आप एक चीज देखो, सपोज IPv4 में कोई भी मैक एड्रेस की इंफॉर्मेशन तो इंक्लूड थी नहीं, बट IPv6 के साथ लास्ट के 64 बिट में मैक एड्रेस की इंफॉर्मेशन इंक्लूड है डेफिनेटली 100%, ठीक है। अब आप चीज देखो, IPv4 के अंदर अगर मैक एड्रेस की इंफॉर्मेशन इंक्लूड नहीं थी तो हम लोग क्या करते थे, अगर स्विच के थ्रू कम्युनिकेशन कराना है हमें, एक छोटा सा एग्जांपल, हमारे पास एक स्विच है, उस स्विच में मैंने 4 पीसीस कनेक्ट किए, राइट। IPv4 की बात कर रहा हूं, जब आप 4 पीसी कनेक्ट करते थे और ये आपका सोर्स है and this is destination, right. Source to destination अगर आपको जाना है और फर्स्ट टाइम पैकेट भेजना है तो आपको आइडिया अच्छे से होगा कि एक आर्प रिक्वेस्ट जनरेट होती थी, आर्प रिक्वेस्ट जनरेट होती थी एड्रेस रिजोल्यूशन प्रोटोकॉल, और आफ्टर दैट एक रिप्लाई आता था इधर से जिसको हम लोग बोलते थे आर्प रिप्लाई, राइट। इस आर्प रिक्वेस्ट और रिप्लाई का मीनिंग आपको अच्छे से आइडिया है कि एड्रेस रिजोल्यूशन जो प्रोटोकॉल है इसको आईपी टू मैक रिजोल्यूशन के लिए यूज करते थे हम लोग, कि हमारे पास जब स्टार्टिंग में source to destination first time packet भेजना होता था तो हमारे पास डेस्टिनेशन के मैक एड्रेस की कोई इंफॉर्मेशन नहीं होती थी, और जब डेस्टिनेशन के मैक एड्रेस की कोई इंफॉर्मेशन नहीं है, हम लेयर 2 की बात कर रहे हैं स्विचिंग में, स्विच के थ्रू मुझे पैकेट भेजना है तो स्विच वर्क करता है अकॉर्डिंग टू मैक एड्रेस, और स्विच के पास मैक डेस्टिनेशन मैक की कोई इंफॉर्मेशन होती नहीं है, ठीक है। इट मींस फर्स्ट टाइम क्या होता था IPv4 के केस में कि आर्प रिक्वेस्ट जनरेट होती थी और उसके बाद आर्प रिप्लाई आके फिर पैकेट कंप्लीट होके सेंड हो जाता था, राइट।
But in case of IPv6, आप इस चीज को देखिए, इन केस ऑफ IPv6 अभी आपका जो भी IPv6 का पैकेट जा रहा है उस पैकेट में उस मशीन की मैक एड्रेस की इंफॉर्मेशन इंक्लूड है। तो यहाँ पे जो IPv6 के केस में आर्प रिक्वेस्ट जनरेट नहीं होगी, राइट। इंपॉर्टेंट पॉइंट था, ठीक है, ओके। इसके जस्ट बाद अगर हम लोग बात करें तो क्या पढ़ना चाहिए, इसके जस्ट बाद हम लोगों को कंटिन्यू ये करना चाहिए कि जो ये लास्ट का 64 बिट एड्रेस है, लास्ट का जो 64 बिट एड्रेस है जिसके साथ मैक एड्रेस की इंफॉर्मेशन अटैच है, इस एड्रेस का एक फॉर्मेट है जिसको हम बोलते हैं EUI format. इस एड्रेस के फॉर्मेट को हम लोग बोलते हैं EUI format, right. Extended unique identifier, extended unique identifier. EUI format का मीनिंग क्या है? EUI format का मतलब यह है कि मैक, ये जो 64 बिट का एड्रेस है इसको 48 बिट के मैक एड्रेस को 64 बिट के एड्रेस के साथ किस तरीके से यूज किया गया है, किस तरीके से इसको, इसके रूल्स क्या हैं, इस फॉर्मेट को कैसे क्रिएट करेंगे, ये चीज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि EUI format क्या होता है। ओके, वेट, हम लोग EUI 64 bit, अ, format के बारे में डिस्कस करते हैं और EUI 64 bit format के बारे में किस तरीके से हम लोग अपने मैक एड्रेस को 64 बिट फॉर्मेट में चेंज कर लेते हैं, ठीक, किस तरीके से कन्वर्ट होता है, राइट, वो चीज़ देखते हैं। EUI 64 bit format देखने के लिए हम लोग एक एग्जाम्पल लेते हैं और सपोज अपने पास एक मैक एड्रेस है, मैक है, जो मैक एड्रेस है one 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 four times one dot four times two dot four times three, ये एक मैक एड्रेस है। आपको बिल्कुल सिंपल ये करना है कि इसकी जो सेवेंथ नंबर की बिट है उस सेवेंथ नंबर की बिट को आपको सेट करना है जीरो टू वन। उस सेवेंथ नंबर की बिट को आपको क्या कर देना है, वन, राइट। सबसे पहले आप बाइनरी निकालोगे, बाइनरी निकालने के बाद जो सेवेंथ नंबर की जीरो बिट है उसको क्या कर दोगे आप, वन सेट कर दोगे, राइट। आफ्टर दैट, उसके बाद after the sixteen bits, after sixteenth bit fix triple F E value. 16 bit के बाद में आपको फिक्स करना है ट्रिपल एफ ई। तो अब हम लोग टारगेट कर रहे हैं सेवेंथ बिट को। सेवेंथ बिट देखते हैं। आपको पता है कि जो भी मैक एड्रेस है उसका एक जो हेक्सा वैल्यू होती है उसके अंदर कितने बिट होते हैं, 4 बिट। हेक्साडेसिमल जो वैल्यू होती है उसके अंदर टोटल बिट्स कितने मिलेंगे, 4। आइडिया होगा अच्छे से आपको, क्योंकि 4 बिट होंगे, अगर सारी बिट 1 हो जाती है तो उसका बाइनरी से डेसिमल निकालो क्या आएगा, 15। तो जब भी हेक्साडेसिमल में एफ की वैल्यू होती है वो क्या होगी, मैक्सिमम 15 होना चाहिए इस चीज का आइडिया, ठीक है। Seventh bit set 0 to 1, ये स्टार्टिंग के फोर बिट हो गए, राइट, नेक्स्ट फोर बिट एट। तो अगर स्टार्टिंग के फोर बिट की बात करें तो जीरो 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 वन ये कंडीशन है स्टार्टिंग के फर्स्ट हेक्साडेसिमल वैल्यू की, राइट। फर्स्ट हेक्साडेसिमल जो वैल्यू है वो कितने बिट का है, फोर बिट का। अगर इसको मैं बाइनरी से डेसिमल निकालूं तो वैल्यू क्या आएगी, one. Second thing zero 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 one, right. Second जो हेक्सा वैल्यू है उसकी भी कंडीशन यही है, बट हमारे पास जो रूल है ई यू आई के अंदर वो ये है कि सेवेंथ बिट को आपको जीरो से क्या कर देना है, one. One two three four five six seven, seventh number की बिट है ये, इस बिट को आपको क्या कर देना है, सिंपल बिल्कुल वन कर देना है, राइट। जैसे ही सेवेंथ नंबर की बिट, इसको आप कोई चेंजेस तो करने नहीं, तो एज इट इज वैल्यू क्या आ जाएगी, वन। इसके अंदर जब सेवेंथ नंबर की बिट को आप वन करोगे तो बाइनरी से डेसिमल निकालोगे one and two, total value क्या हो जाएगी, थ्री। टोटल वैल्यू क्या आ जाएगी, थ्री। इट मीन्स जो सेकंड हेक्सा वैल्यू है जो कि क्या थी, वन थी, वो चेंज होके क्या हो जाएगी, three. It means one and three, okay. तो सेवन नंबर बिट को मैंने जीरो से वन पे सेट कर दिया, ओके। फर्स्ट कंडीशन तो हमने फॉलो कर ली। सेकंड कंडीशन की थी क्या था कि आफ्टर सिक्सटीन बिट फिक्स करना है आपको triple F E. After sixteen bit की बात करें तो ये आपका जो कंप्लीट हो गया, ये जो फोर प्लस फोर एट हो गया, ये कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट सिक्सटीन बिट के आगे आफ्टर सिक्सटीन बिट, आफ्टर सिक्सटीन बिट में आपको four plus four, four plus four, ये क्या हो गया, सिक्सटीन हो गया। तो एज इट इज लिखना है, उसके बाद में आपको फिक्स करना है ट्रिपल एफ ई। तो एज इट इज में हमने ये कर दिया एंड कॉलन डबल टू, ओके। तो यहां पे मैंने क्या किया, आफ्टर सिक्सटीन बिट बोला था तो एट प्लस एट बिट सिक्सटीन हो गया। इसके जस्ट बाद आपको फिक्स क्या करना है, triple F E. Triple F E fix करने के लिए डबल एफ कॉलन, आपको डबल एफ ही लिखना है क्योंकि रीजन है एक ग्रुप के अंदर टोटल हेक्सा वैल्यूज कितनी होंगी, फोर, राइट। इसके जस्ट बाद आप आ जाओ और आपके पास जो नेक्स्ट जो रिमेनिंग है वो क्या है, एफ ई, राइट। उसके जस्ट बाद double two colon three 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 three, right. Sixteen sixteen sixteen, four time sixteen करोगे तो आपका जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी सिक्सटी फोर बिट, राइट। ये ई यू आई फॉर्मेट है इस मैक एड्रेस का, जिसका four times one, four times two और फोर टाइम्स थ्री है। तो इजी है, आपके पास कोई भी मैक एड्रेस हो, मैक एड्रेस की सेवेंथ नंबर हेक्सा वैल्यू आपको पता होना चाहिए कितने बिट की होती है, फोर बिट की। सेवेंथ नंबर की जो बिट है उसको खटक से आपने सेवन नंबर की बिट को जीरो से वन कर दिया। जैसे ही सेवन नंबर की बिट को जीरो से वन किया, उसका बाइनरी टू डेसिमल निकाल के वैल्यू पुट कर दी। उसके जस्ट बाद आपको सिक्सटीन बिट नेक्स्ट चले जाना, आगे चले जाना, सिक्सटीन बिट को छोड़ देना है और उसके बाद आपको एक वैल्यू फिक्स करनी है ट्रिपल एफ ई।
थ्री टाइम्स एफ ई को आपको क्या करना है, फिक्स कर देना है। वो वैल्यू हमने ट्रिपल एफ ई फिक्स कर दिया। आफ्टर दैट मैंने सेम वैल्यू उठा के लिख दी जो यहाँ पे। ये हो गया हमारा E U I sixty four bit format. Okay, तो E U I sixty four bit format की अगर हम बात करें तो आइडिया हो गया आपको अच्छे से। इसके बाद हम लोग जो डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है, हम लोग पार्ट थ्री डिस्कस करेंगे। पार्ट थ्री में ये हमारा पार्ट टू था, कंप्लीट हो गया पार्ट टू। अब हम लोग पार्ट थ्री में डिस्कस करेंगे कि जो एड्रेसेस स्कोप्स हैं, एड्रेस स्कोप का मतलब जैसे हम लोग IPv4 देखते थे, वी फोर में आपके साथ क्या था, public IP, private IP addresses, ऐसे ही यहाँ पे IPv6 के अंदर लिंक लोकल एड्रेसेस हैं, ठीक है, साइट ग्लोबल एड्रेसेस हैं, साइट लोकल एड्रेसेस हैं, ग्लोबल एड्रेसेस हैं, मल्टीकास्ट एड्रेसेस हैं, एनी कॉस्ट का कॉन्सेप्ट है, किस तरीके से एनी कॉस्ट होता है, ठीक है, ये सारी चीजें हम लोग थर्ड पार्ट में डिस्कस करेंगे। Okay, thank you.